फेक ऑथेंटिकेशन क्या है, ये अटैक क्या है एंड कैसे इससे आप WEP पे अटैक कर सकते हो, वो जानने से पहले एक एग्जाम्पल लेते हैं। सो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बोला कि अमेज़न आपको फ़ोन भेजता है वगैरह वगैरह एंड सब चीज़ हम लोग ने एग्जाम्पल लेके सीखा। बट अब आपको आईफोन चाहिए एंड मुंबई में किसी एक जन ने आईफोन मंगाया है, उतना समझ लीजिए लेटेस्ट फ़ोन आपको चाहिए एंड एक ही पैकेट ऐसा है जिसमें आईफोन है एंड बाकी लाखों पैकेट्स ऐसे हैं जिसमें अलग अलग एमआई का फ़ोन है वगैरह वगैरह। आपको ऐसा पैकेट चाहिए जिसमें आईफोन हो। सो आप क्या कर सकते हो, इसमें दो मेथड है, या तो आपको पता होना चाहिए कौन से पैकेट में आईफोन है, या तो दूसरा मेथड ये है कि आप वो लाखों लाखों पैकेट्स है, सारे पैकेट्स को आप खोल दें। सो, उसी तरह वाईफाई में भी होता है, WEP में भी अगर आप कनेक्ट करने जाते हो तो एक ही पहला पैकेट होता है जिसमें वाईफाई का पासवर्ड होता है, जब आप कनेक्ट करते हो तभी या फर्स्ट टाइम होता है, उसके बाद पैकेट्स में पासवर्ड नहीं होता। एंड मैंने लास्ट वीडियो में बोला था डेटा का नंबर हज़ार के ऊपर चाहिए तभी आपको पासवर्ड मिलेगा एंड वाईफाई का सिक्योरिटी की मिलेगी। सो, हज़ार के ऊपर जाने के लिए आपको बेसिकली, जैसे मैंने बोला आईफोन एक ही पैकेट में, बट आपको सारे पैकेट्स खोलने पड़ेंगे, उसी तरह आपको सारे पैकेट्स कैप्चर करने पड़ेंगे। सो, अब फेक ऑथेंटिकेशन कैसे काम करता है? फेक ऑथेंटिकेशन ऐसे समझ लीजिए कि अभी ये लाखों पैकेट्स आपको खोलने देगा कौन? आपको तभी खोलने देगा जब आप कस्टमर हो। सो, यहाँ पे आप फेक ऑथेंटिकेट करोगे खुद को, खुद को एज अ कस्टमर बताओगे। आप अमेज़न को बोलेंगे हाँ मेरा नाम प्रियंक है, मेरा नाम अमय है, जिस जिस जिसके लिए पैकेज है पूरे मुंबई में, सबका नाम आप लोगे एंड जाके पैकेज कलेक्ट करोगे। एंड फिर खोलने का काम तो अलग ही हो गया, खोलने का काम लास्ट वीडियो में मैंने बता दिया था, बट पैकेट्स ज़्यादा, आप डेटा ज़्यादा जमा करना आपको पैकेट्स पहले बहुत ज़्यादा चाहिए। खोलने का काम तो एक सेकेंड में हो जाएगा, बट जितने ज़्यादा पैकेट्स होंगे उतना आपको चांसेस बढ़ जाएंगे पासवर्ड मिलने के। सो सेम चीज़ होती है यहाँ पे भी। यहाँ पे आपको बेसिकली कस्टमर बनना है, यानी कि आपको आपका फ़ोन बनना है या जेन्युइन जो बंदे का फ़ोन कनेक्टेड है वो बनना है आपको। सो, इसके लिए पहले आपको क्या करना है, airodump hyphen N G and वापस मॉनिटर मोड में है मेरा वाईफाई अडेप्टर, आपको मॉनिटर मोड में रहना है। एंड यहाँ पे आपको देख लेना है वाईफाई से कौन से कौन से डिवाइसेस कनेक्टेड हैं। सो यहाँ पे एक डिवाइस कनेक्टेड है जो मेरा ओरिजिनल फ़ोन है। अब ये ओरिजिनल यूज़र है जो कि कनेक्टेड है एंड जिसको हैक करना है वो मैं आपको बताऊंगा। सो ये actually method W P A two पे भी काम कर सकती है। आप समझ रहे होगे यहाँ पे हम लोग पासवर्ड नहीं क्रैक कर रहे हैं, हम लोग वो पैकेट्स के नंबर को इंक्रीज कर रहे हैं, यानी वो तो डब्ल्यू पी ए टू पे भी काम करेगा। यहाँ पे भी आप चैनल स्पेसिफाई कर सकते हो एंड की फाइल में कैप को सेव करना है आपको एंड कैप फाइल क्रिएट करनी है की नाम की। सो ये हम लोग ने किया एंड इंटरफेस का नाम। सो अब यहाँ पे जो ये डेटा का नंबर है एंड बैकेंस है, ये ज़्यादा बढ़ाना है अगर आपको, तो आपको क्या करना होगा, ये एक्चुअल आप कर रहे हो अभी, सो आपको रिप्ले अटैक या फेक ऑथेंटिकेशन अटैक यूज़ करना होगा, रिप्ले कमांड यूज़ करना है।
रिप्ले बेसिकली अलग अलग रिप्ले अटैक्स है, यानी वापस वापस आप आ, काम करते हो। सो उसमें से एक रिप्ले अटैक है जो कि है फेक ऑथेंटिकेशन। यहाँ पे हम लोग ने ज़ीरो दिया क्योंकि हम लोग को अनलिमिटेड चाहिए। अगर आप नंबर डालते हो तो उतनी बार वो अटैक अपने आप काम करेगा। एंड आपको देना है किसको अटैक करना है एंड किसके थ्रू अटैक करना है, मतलब आपको कस्टमर भी बनना है एंड अमेज़न का नाम भी देना है। आप समझ रहे हो, अमेज़न से पैकेज आएगा ना तो आपको वो स्पेसिफाई करना है। अब वो आप कैसे स्पेसिफाई करोगे, आप बेसिकली उसका मैक एड्रेस निकाल सकते हो। आपको ये कमांड डालना है एंड पहले छः लेटर्स होंगे वो मैक एड्रेस होगा एंड आपको हाइफन एच करके यहाँ पे स्पेसिफाई करना है। एंड उसके बाद आपको इंटरफेस का नाम देना है जो कि है W LAN zero and enter करोगे सो फेक Authentication Attack चालू हो जाएगा ना। आप देखोगे बेकन्स एंड डेटा इंक्रीज हो रहा है एंड इसका मतलब पैकेज ज़्यादा मिल रहा है आपको।